हेलो बच्चों, आज की क्लास में मैं आपको class 10th का जो NCERT का चैप्टर नंबर 8 है, introduction to trigonometry, ठीक है, या फिर ये कहें त्रिकोणमिति का परिचय, इसकी exercise 8.3 समझाऊंगी। ठीक है, देखो एक्सरसाइज में आपके पास टोटल 5 क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन नंबर 1, 2, 3, 4 और 5। ठीक है, चलिए एक एक क्वेश्चन करके शुरू करते हैं। पहले हम क्वेश्चन नंबर 1 करते हैं अपना। क्वेश्चन है मेरे पास यहाँ पर इवेल्युएट, आपको क्या करना है, इवेल्युएट करना है। इसके आपको चार पार्ट्स दे रखे हैं। ठीक है, फर्स्ट पार्ट अभी हम यहाँ पर करेंगे। तो फर्स्ट पार्ट है हमारे पास साइन 18 अपॉन में कॉस 72। आपको क्या करना है, इसकी वैल्यू निकालनी है। इवेल्युएट का मतलब क्या होता है, वैल्यू निकालना। ठीक है, हिंदी मीडियम वालों के लिए देखते हैं, निम्नलिखित का मान निकालिए। उनके लिए तो पहले से ही लिखा है कि इनका मान निकालना है। फर्स्ट पार्ट आपके पास भी सेम यही है, साइन 18 डिग्री अपॉन में कॉस 72 डिग्री। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर लिख लेते हैं साइन 18 डिग्री अपॉन में कॉस 72 डिग्री। ठीक है, तो अब आप इसको कैसे करोगे, देखो आप क्या करो, इस साइन को भी ना कॉस में कन्वर्ट कर दो। तो मैं इसको साइन 90 माइनस 72 डिग्री लिख सकती हूँ अपॉन में कॉस 72 डिग्री ऐसे ही है। तो 90 में से आप 72 माइनस करोगे तो 18 ही आएगा आपका तो, ठीक है ना। तो अब जब आप इसको और सॉल्व करोगे आगे तो आपका कितना आएगा, यहाँ पर साइन की जगह आपका क्या बन जाएगा, कॉस बन जाएगा। ठीक है, क्योंकि हमारे पास एक आइडेंटिटी होती है, वो क्या होती है, साइन 90 माइनस थीटा जो होता है वो कितना होता है, कॉस थीटा होता है वो मेरा। ठीक है, और थीटा देखो मेरे पास ये है, तो ये क्या बन गया, कॉस 72 डिग्री, और ये कॉस 72 डिग्री ऐसी है, कट कर दिया, आपका आंसर कितना आ गया, 1 आ गया। ठीक है, आइडेंटिटी जरूर लिख के आनी है, अगर आप ये नहीं लिख के आओगे तो आपके इसके नंबर कटेंगे। ठीक है ना। चलिए सेकंड पार्ट अब हम देखते हैं अपना। यहाँ पर क्वेश्चन 1 का ही सेकंड पार्ट है हमारे पास। यहाँ पर लिखा है हमारे पास टेन ट्वेंटी सिक्स डिग्री अपॉन में कॉट 64 डिग्री। तो देखो सबसे पहली बात आप ये चेक करो कि दोनों 90 बन रहे हैं, जैसे ये दोनों 90 बनने थे तो 26 और 64 मिला के 90 बन रहे। तो आप क्या करो, किसी भी एक को चेंज कर लो। ठीक है, मैं 10 को चेंज कर दूँ तो इसको मैंने लिख दिया टेन नाइन्टी माइनस सिक्सटी फोर। आप कॉट को भी चेंज कर सकते हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको 10 को ही चेंज करना है। ठीक है, तो अब फिर एक आइडेंटिटी होती है मेरे पास, वो होती है टेन नाइन्टी माइनस थीटा, वो क्या होता है मेरे पास, कॉट थीटा। ठीक है ना, तो फिर मैं इसको क्या लिख सकती हूँ, कॉट 64, और ये वाला कॉट 64 आपका ऐसे ही लिखा हुआ है। ठीक है, कट हो गया, इसका आंसर भी आपका क्या आ गया, 1 आ गया। तो आपको इनके मान ही तो निकालने हैं, तो इसका मान भी 1 आया और इसका भी 1 आया। ठीक है, चलिए थर्ड पार्ट देखते हैं हम अपना। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 का थर्ड पार्ट करते हैं हम। थर्ड पार्ट में कह रहा है कॉस 48 माइनस साइन 42 डिग्री। तो चलिए पहले हम क्या करते हैं, अपना पार्ट लिख लेते हैं। ठीक है, अब आप देखो इन दोनों को जोड़ के 90 बनना है, बिल्कुल बनना है 90, तो आप किसी भी एक को चेंज कर दो। ठीक है, आप किसी को भी कर सकते हो, कॉस को करो या फिर आप किसको करो, साइन को करो। ठीक है ना, मैं कॉस को कर रही हूँ तो मैंने इसको लिख दिया कॉस 90 माइनस 42।
90 में से 42 माइनस करूंगी तो 48 ही आएगा, ठीक है ना। और ये वाला साइन 42 मैंने ऐसे ही रहने दिया, ठीक है। अब कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है मेरे पास, वो मेरे पास होता है साइन थीटा, ठीक है ना। तो इसको मैंने क्या किया, ये लिख दिया साइन और थीटा 42 ऐसे ही रहा और ये वाला साइन 42 ऐसे ही है, तो ये दोनों तो कट हो गए, कट हो गए ना ये दोनों, तो इसका आंसर कितना आ गया, जीरो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर वन का लास्ट पार्ट करते हैं, फोर्थ पार्ट हम। यहाँ पर आपको दे रखा है cosec thirty one theta minus sec fifty nine theta, ठीक है। फिर वही चीज, सबसे पहले आप चेक करोगे ये दोनों 90 बन रहे हैं, बिल्कुल बन रहे हैं 90, आप किसी भी एक को चेंज कर दो, ठीक है। मैं यहाँ कॉसेक को चेंज कर रही हूँ, तो मैंने यहाँ लिख दिया कॉसेक 90 माइनस फिफ्टी नाइन, 90 में से 59 माइनस करूंगी तो 31 ही आएगा, ठीक है ना। और ये सेक 59 ऐसी है, ठीक है। एक चीज आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से देखो, जो यहाँ पर लिखा है ना वही मैंने यहाँ लिखा है माइनस में, क्योंकि माइनस करके 31 ही आएगा फिर, क्यों, क्योंकि ये दोनों 90 बन रहे थे प्लस करके। उसी तरह इसमें भी यही किया है और फर्स्ट और सेकेंड पार्ट में भी यही किया है, ठीक है। तो अब एक आइडेंटिटी होती है मेरे पास, कॉसेक 90 माइनस थीटा क्या होता है मेरे पास, सेक थीटा, ठीक है ना। तो फिर मैंने इसको क्या किया, इसको लिख दिया मैंने सेक थीटा, और ये वाला सेक थीटा मेरे पास ऐसे ही लिखा हुआ है, ये दोनों फिर से कट गए, सेम सेम है, तो आंसर कितना आ गया मेरा, जीरो आ गया, ठीक है। तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर वन। चलिए अब हम अपना क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। पहले हम यहाँ लिख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू। देखो क्वेश्चन है आपके पास शो दैट, आपको क्या शो करना है, फर्स्ट पार्ट में आपसे कह रहा है tan forty eight degree, tan twenty three degree, tan forty two degree, tan sixty seven degree किसके बराबर होना चाहिए, वन के बराबर, ठीक है। एक बार हिंदी मीडियम वालों के लिए देखते हैं, दिखाइए कि फर्स्ट पार्ट है tan forty eight degree, tan twenty three degree, tan forty two degree, tan sixty seven degree किसके बराबर होना चाहिए, वन के बराबर, ठीक है ना। तो चलिए पहले हम अपना यहाँ पर फर्स्ट पार्ट लिख लेते हैं, tan forty eight degree, tan twenty two degree, twenty three degree, उसके बाद है मेरे पास टेन फोर्टी टू डिग्री, ठीक है, फिर है मेरे पास टेन सिक्सटी सेवन डिग्री। इसको वन के इक्वल प्रूव करना है, तो मैं अपना लेफ्ट हैंड साइड यूज करती हूँ, राइट हैंड साइड में तो मैं कुछ कर ही नहीं सकती क्योंकि मुझे उसमें क्या दे रखा है, वन दे रखा है, ठीक है। मैं क्या करती हूँ, सबसे पहले ना इनमें देखो पेयर बना लेते हैं 90 के, तो आप ध्यान से देखो कौन कौन से दो आप प्लस करोगे तो आपका 90 का पेयर बन जाएगा। तो एक तो आप ये और ये 42 और 48 मिलके 90 बनना है, और एक 23 और 67 मिलके 90 बनना है, बनना है ना। तो इसका मतलब आपके दो पेयर बने। अब देखो आप 1048 और 1042 इन दोनों में से आप कोई सा भी एक चेंज कर दो, वो आपकी मर्जी, आप कोई सा भी चेंज कर सकते हो। मैं 1048 को चेंज कर दूं तो मैंने इसको लिख दिया 1090 माइनस फोर्टी टू, ठीक है, तो अब मैं इसको चेंज नहीं करूंगी 42 वाले को, ये ऐसे ही लिखा रहेगा। ठीक है, एक चीज आप ध्यान रखना, पेयर में हमेशा हम एक ही चेंज करते हैं, ठीक है ना। उसी तरीके से यहाँ 23 और 67 है, तो मैं इसको चेंज कर दूं, आप 67 को भी चेंज कर सकते हो। ठीक है, और यहाँ पर मैंने 1042 ऐसे ही लिख दिया और ये 1067 मैंने ऐसे ही लिख दिया। ठीक है ना। अब आप देखो 1090 माइनस थीटा तो आपका कॉट थीटा होता है, अभी हमने क्वेश्चन नंबर 1 में किया था, यहाँ लिख भी लेते हैं कि 1090 माइनस थीटा हमारे पास क्या होता है, कॉट थीटा, क्योंकि ये जितनी भी आइडेंटिटीज आप यूज करो ये सब आपको लिख के आनी है। ठीक है, उसी तरीके से ये भी 1090 माइनस थीटा है तो ये भी मेरा कॉट थीटा बन गया, और ये 1042 मेरे पास ऐसे ही रह गया और यहाँ पर 1067 भी मेरे पास ऐसे ही रह गया। ठीक है ना। अब 10 क्या होता है, क्या मैं इसको 1 अपॉन कॉट को 1 अपॉन 10 लिख सकती हूँ, क्योंकि जो मेरा कॉट थीटा होता है वो टेन थीटा का ही उल्टा होता है और जो टेन थीटा होता है वो कॉट थीटा का उल्टा होता है। ठीक है, उसी तरीके से मैंने इसको भी लिख लिया फिर तो 1067 डिग्री, और ये दोनों मेरे ऐसी हैं, इन सब के बीच में मल्टीप्लाई है। ठीक है ना। अब आप देखो ये तो आपके कट गए, कट हो गए, क्या बचा 1, इसका मतलब आपका आंसर कितना आ गया इसका फर्स्ट वाले का 1, और आपको वही तो प्रूफ करना था, is equals to right hand side. ठीक है, चलिए अब सेकंड पार्ट देखते हैं, हम यहाँ पर करते हैं सेकंड पार्ट अपना। सेकंड पार्ट है आपके पास cos 38 degree cos 52 degree minus sin 38 degree और sin 52 degree is equals to 0। इसका मतलब आपको किसको 0 के इक्वल दिखाना है, cos 38 degree cos 52 degree minus sin 38 degree और sin 52 डिग्री, इसको आपको 0 के बराबर दिखाना है। ठीक है, तो अब इसको कैसे दिखाएं, तो देखो ये दोनों कॉस में गिवन है आपको और ये दोनों साइन में गिवन है, पर थीटा दोनों में सेम है, 38 52 38 52। आप क्या करो, या तो दोनों साइन के चेंज कर दो या दोनों कॉस के चेंज कर दो, तभी तो कट पाएंगे। तो मैं क्या करती हूँ, दोनों कॉस के चेंज कर देती हूँ। इसको मैं लिखती हूँ कॉस 90 में से इसको माइनस करना पड़ेगा, तो 90 माइनस 52। ठीक है, उसी तरीके से इसको भी मैं लिख देती हूँ कॉस 90 माइनस 38, दोनों ही चेंज कर दिए मैंने यहाँ। ऐसा मैंने इसलिए किया क्योंकि देखो मेरे को जीरो चाहिए, इसका मतलब ये कटने चाहिए, है ना। अब देखो कॉस 90 माइनस थीटा तो मेरा साइन थीटा होता है, तो साइन 52, फिर कॉस 90 माइनस थीटा मेरा साइन थीटा होता है, और यहाँ पर भी तो यही लिखा है साइन 58 32 डिग्री और साइन 52 डिग्री आ गए ना सेम सेम, तो ये दोनों कट गए, जीरो आ गया मेरा आंसर। इसलिए यहाँ पर मैंने क्या किया, इन दोनों को ही चेंज किया। आप चाहो तो दोनों साइन को कॉस में चेंज कर सकते हो और फिर कॉस से कॉस को काट सकते हो। ठीक है, आइडेंटिटी कौन सी हमने यहाँ पर यूज की, कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है मेरे पास, साइन थीटा। बार बार मैं आपसे ये बोल लूँ कि आइडेंटिटीज ये आपको सब लिख के आनी है, बहुत जरूरी है। ठीक है, चलिए अब अगला क्वेश्चन करें, क्वेश्चन नंबर 3। देखिए क्वेश्चन नंबर 3 हमारे पास क्या है, क्वेश्चन है हमारे पास, if tan two A is equals to cot A minus eighteen, ये पूरा थीटा गिवन है, where two A is an acute angle, find the value of A. देखो आपको यहाँ पर टेन टू ए किसके बराबर दे रखा है, cot A minus eighteen degree के। आपको क्या करना है, ए की वैल्यू फाइंड करनी है, ठीक है। एक बार हिंदी मीडियम वालों के लिए देखते हैं पहले। यदि टेन टू ए किसके बराबर है, कॉट ए माइनस एटीन के, जहां टू ए एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए। तो आपको टेन टू ए किसके बराबर दे रखा है, कॉट ए माइनस एटीन के, और आपको ए का मान ज्ञात करना है। तो देखो आपको दे क्या रखा है यहाँ पर, टेन टू ए किसके बराबर दे रखा है आपको, कॉट ए माइनस एटीन के, ठीक है। अब इसको कैसे करें, ए का मान कैसे निकालें। अगर देखो यहाँ पर मेरे पास कॉट होता तो मैं ए का मान निकाल सकती थी, या फिर यहाँ पर मेरे पास टेन होता तो भी निकाल सकती थी। मैं क्या करती हूँ, इसको लिख देती हूँ कॉट नाइन्टी माइनस टू ए, लिख सकते हैं, क्योंकि कॉट नाइन्टी माइनस थीटा जो होता है मेरे पास, मैं यहाँ आइडेंटिटी साथ साथ लिखूंगी कि जो कॉट मेरे पास नाइन्टी माइनस थीटा होता है वो मेरे पास टेन थीटा होता है। तो अब ना मुझे ये टेन थीटा गिवन था, ये रहा, मैंने इसको ये लिख दिया cot ninety minus theta, theta मेरे पास टू ए था, ठीक है। अब आपको पता है इस कॉट से ये कॉट कट हो जाएगा, तो क्या बचा, ninety minus two A is equals to A minus eighteen. अब आप क्या करो, ए वाले एक साइड कर दो और जो नंबर है उनको एक साइड कर दो, ठीक है। तो ये एटीन या माइनस का इधर आके प्लस का हो गया, और ये टू ए यहाँ माइनस का इधर जाके प्लस का हो जाएगा, तो ये थ्री ए आ गया और ये आपका वन जीरो एट आ गया। यहाँ से जब आप ए की वैल्यू निकालोगे तो आपका ए का मान आएगा कितना, थर्टी सिक्स डिग्री, और आपको वही निकालना था ए कितना है, ठीक है ना। तो ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं हम अपना। बहुत आसान सी एक्सरसाइज है, सब में सेम आइडेंटिटी ही लग रही है, वो नाइन्टी माइनस थीटा वाली, ठीक है। देखो क्वेश्चन नंबर फोर है आपके पास, if tan A is equals to cot B, कह रहा है अगर टेन ए कॉट बी के बराबर है तो आपको क्या प्रूव करना है, ए प्लस बी जो है वो नाइन्टी डिग्री होगा, ठीक है। हिंदी मीडियम वालों के लिए देखते हैं, यदि tan A is equal to cot B है तो सिद्ध कीजिए, क्या सिद्ध करना है आपको, ए प्लस बी जो है वो नाइन्टी डिग्री होगा, ठीक है ना। तो देखो हमको दे क्या रखा है कि टेन ए जो है ना वो टेन बी के बराबर है, ये हमको दे रखा है, ठीक है। अब हमको प्रूफ क्या करना है, ए प्लस बी नाइन्टी डिग्री होगा। आप क्या करो, इनमें से किसी भी एक को चेंज कर दो, जैसे कि मैं यहाँ पर टेन बी को चेंज कर दूँ, इसको मैं ये लिख सकती हूँ, यहाँ मैंने लिख दिया इसको टेन नाइन्टी माइनस बी, ठीक है। अच्छा यहाँ पर कॉट है, एक सेकेंड रुको, मैंने ये क्वेश्चन थोड़ा सा गलत लिख दिया है। टेन ए जो है वो कॉट बी के बराबर है ना, तभी तो हम उसको टेन नाइन्टी माइनस बी लिख पाएंगे।
ठीक है, तो मैंने देखो कॉट बी को टेन नाइन्टी माइनस बी लिख दिया। ऐसा मैंने क्यों लिखा, क्योंकि जो मेरा टेन नाइन्टी माइनस थीटा होता है ना, वो मेरे पास कॉट थीटा होता है। थीटा की जगह मुझे यहाँ बी दे रखा है तो मैंने बी लिख दिया, कॉट थीटा कॉट बी आ गया। ठीक है, अब इस टेन से ये टेन कट गया तो A is equals to ninety minus B बचा, तो ये बी माइनस का इधर आके प्लस का हो गया दूसरी साइड पे जाके ए। आपको यही तो प्रूफ करना था, तो आपका हेंस प्रूव्ड हो गया ये। ठीक है ना, तो ये था आपके पास क्वेश्चन नंबर फोर। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर फाइव, फिर हमारी exercise 8.3 कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, देखो आपको यहाँ पर दे रखा है if sec four A is equals to cosec A minus twenty. ठीक है, आपको sec फोर ए किसके बराबर दे रखा है, cosec A minus twenty के बराबर आपको दे रखा है। ठीक है, आपको क्या बताना है आगे, where four A is an acute angle, four A क्या है आपके पास एक एक्यूट एंगल है। ठीक है ना, find the value of A, आपको ए की वैल्यू निकालनी है। ठीक है, एक बार हिंदी मीडियम वालों के लिए भी देखते हैं। हिंदी मीडियम वालों के लिए यहाँ पर यदि sec फोर ए किसके बराबर होगा, cosec A minus twenty के। ठीक है, जहां फोर ए क्या है, एक न्यून कोण है, तो ए का मान ज्ञात कीजिए, तो आपको ए का मान ज्ञात करना है। ठीक है, तो देखो आपको यहाँ पर दे रखा है sec फोर ए जो है वो किसके बराबर है आपका, cosec A minus twenty के। अब इसमें आपको ए का मान ज्ञात करना है, तो मैं क्या करती हूँ, मैं ना इसको चेंज कर देती हूँ। ठीक है, इसको मैं लिख देती हूँ यहाँ पर cosec ninety minus four A, ठीक है, इज इक्वल्स टू ये cosec मेरे पास ए माइनस ट्वेंटी ऐसी है। ठीक है, ये मैंने चेंज कैसे किया वो लिखते हैं यहाँ पर, क्योंकि मेरे पास cosec 90 माइनस थीटा जो है वो मेरा होता है sec थीटा, तो sec थीटा मुझे दे रखा था, मैंने उसको cosec की फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, cosec से cosec कट गया, तो 90 माइनस फोर ए जो है वो मेरा आ गया a माइनस ट्वेंटी। ठीक है, अब 90 ये माइनस का 20 इधर आके प्लस का हो गया, a ये माइनस का फोर ए इधर आके प्लस का फोर ए हो गया। ठीक है ना, तो one one zero is equals to five A आ गया। यहाँ से मेरे ए का मान आ गया, कितना आया वो मेरा ए का मान 22 डिग्री, और मुझे ए का मान ही निकालना था। ठीक है, तो ये था क्वेश्चन नंबर फाइव। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स और सेवन भी है। एक्चुअली में ये गलती से मैं यहाँ पर सिक्स और सेवन नहीं लिख पाई हूँ। ठीक है, हिंदी मीडियम वालों के लिए मैंने लिख रखे हैं। ठीक है ना, तो ऐसा करते हैं हम इसको यहाँ पर खुद से लिख लेते हैं एक बार। क्वेश्चन नंबर सिक्स मैं इंग्लिश मीडियम वालों के लिए यहाँ लिख देती हूँ। ठीक है, फिर हम क्वेश्चन करेंगे अपना। ठीक है ना, एक मिनट रुको, देखो आपका जो क्वेश्चन है मैं यहाँ पर इसको ब्लैक पेन से लिख देती हूँ जो मुझसे लिखना रह गया था। क्वेश्चन है आपके पास यहाँ पर कि if A B and C are interior angles.
ठीक है, are interior angles of a triangle A B C. एक ए बी सी ट्रायंगल है, उसके तीन इंटीरियर एंगल आपको दे रखे हैं। देन शो दैट, आपको शो क्या करना है यहाँ पर, then show that sine B plus C upon में टू किसके बराबर है आपके पास, कॉस ए अपॉन में टू के। ठीक है, ये इंग्लिश मीडियम वालों का क्वेश्चन है, हिंदी मीडियम वालों का तो यहाँ पर लिखा हुआ ही है और क्वेश्चन सेवन भी लिखा है। इसका मतलब आपके पास exercise 8.3 में फाइव क्वेश्चंस नहीं है, सेवन क्वेश्चंस है। ठीक है, वो गलती से दो क्वेश्चंस मेरे से लिखने से रह गए हैं। अब हिंदी मीडियम वालों के मैं देखा सिक्स और सेवन भी लिखा हुआ है तो याद आया। ठीक है ना, चलिए अब हम अपना सॉल्यूशन देखें, पहले क्वेश्चन को समझ लेते हैं फिर हम सॉल्यूशन करेंगे। ठीक है, एक मिनट रुको, यहाँ पर हम पेन, ब्लू पेन ले लेते हैं। देखो क्वेश्चन है आपके पास ए बी सी, आपके पास तीन इंटीरियर एंगल है एक ट्रायंगल के, आपको ये शो करना है कि sine B plus C upon में टू किसके बराबर है, कॉस ए अपॉन में टू के। ठीक है, एक बार हिंदी मीडियम वालों के लिए देखते हैं। यदि ए बी एंड सी त्रिभुज त्रिभुज ए बी सी के अनंत कोण हो तो दिखाइए कि साइन ये अपॉन है यहाँ पर B plus C upon two किसके बराबर है, कॉस ए अपॉन टू के। देखो आपको एक त्रिभुज दे रखा है ए बी सी, उसमें तीन कोण है ए बी और सी। ठीक है, तो आपको ये सिद्ध करना है कि sine B plus C upon में टू किसके बराबर होगा, कॉस ए अपॉन टू के। ठीक है, चलिए अब हम अपना सॉल्यूशन देखें। देखो आपको पता है कि जब भी एक त्रिभुज होता है, मैं यहाँ पर एक छोटा सा त्रिभुज बना ही देती हूँ। जब भी हमारे पास एक त्रिभुज होता है, इसके जो तीन कोण होते हैं, ये तीन कोण, इन तीनों कोण का सम, इन तीनों कोण को मैं जोड़ूं तो कितना आना चाहिए, 180 आना चाहिए, ये हमको पता है ना। ठीक है, तो हम क्या करते हैं यहाँ पर लिख लेते हैं फिर कि angle A plus angle B plus angle C जो है वो 180 होगा। ठीक है, यहाँ से मैंने क्या किया, अपना बी और सी का मान निकाल लिया, तो एंगल बी और सी का मान कितना आया, 180 माइनस एंगल ए। ठीक है, नहीं ठीक है, अब मेरे को क्या दे रखा था, मुझको ये दे रखा है। ठीक है, तो मैं अपनी पहले ये लिख देती हूँ मैं, sine B plus C upon में two is equals to cos A upon में टू। अब मैं अपनी लेफ्ट हैंड साइड यहाँ पर यूज कर रही हूँ। ठीक है, तो मैंने क्या किया, साइन बी प्लस सी की जगह मैंने ये लिख दिया, मैं इसका मान लिख सकती हूँ क्योंकि इसका मान मैंने पहले ही निकाल लिया है। ठीक है ना, तो देखो साइन ये मेरे पास टू वन एट्टी के नीचे भी है और ए के नीचे भी है। ठीक है, अब आप यहाँ से एंगल हटा देना क्योंकि आपको क्वेश्चन में एंगल नहीं दे रखा है। ठीक है ना, तो इसको अब हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम ये लिख सकते हैं ना फिर हम कि साइन 90 माइनस ए अपॉन में टू। ठीक है, और साइन 90 माइनस थीटा होता क्या है आपके पास, कॉस थीटा। और देखो आपको यही तो सिद्ध करना था, तो लो ये आपका सिद्ध हो गया। ठीक है ना, आइडेंटिटी कौन सी यूज की आपने, साइन 90 माइनस थीटा कितना होता है आपके पास, कॉस थीटा।
ठीक है, तो आसान क्वेश्चन था, देखने में थोड़ा मुश्किल लग रहा था। आपको एक त्रिभुज के तीन कोण दे रखे हैं ए बी सी, आपको सिर्फ सिद्ध करना था। तो पहले आप जो त्रिभुज की प्रॉपर्टी है वो आप लगा लो, क्या है A plus B plus C का कितना होता है सम 180। यहाँ से आपने बी और सी का मान निकाल लिया, उसके बाद उस मान को इसमें पुट कर दिया और आपका आंसर आ गया ये आइडेंटिटी यूज करके, ठीक है ना। चलिए आखिरी क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर सेवन। ठीक है, पहले मैं ये क्वेश्चन लिख देती हूँ क्योंकि इंग्लिश मीडियम वालों का क्वेश्चन मैंने लिखा नहीं है। ठीक है, एक सेकेंड रुको, मैं उसको लिख देती हूँ पहले जल्दी से, फिर हम अपना क्वेश्चन समझेंगे। इंग्लिश मीडियम वालों के लिए मैं यहाँ लिख रही हूँ। क्वेश्चन है आपके पास यहाँ पर, express sine 67 degree plus cos 75 degree, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ, किस टर्म्स में आपको एक्सप्रेस करना है, ट्रिगोनोमेट्रिक, ठीक है, रेशियोज ऑफ एंगल बिटवीन, ठीक है, कौन कौन से एंगल्स के बीच में आपको करना है, zero degree and 45 degree, ठीक है ना। अब यहाँ से हम अपना सॉल्यूशन करेंगे। ठीक है, पहले क्वेश्चन समझ लेते हैं इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम के लिए, उसके बाद हम अपना क्वेश्चन करेंगे। तो चलिए देखिए, यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है, एक्सप्रेस करना है आपको किसको, साइन 67 और कॉस 75 डिग्री को किस टर्म में एक्सप्रेस करना है। करना तो ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में ही है, लेकिन अब जो उसका थीटा होगा, ठीक है, वो कितना होना चाहिए, जीरो और 45 के बीच में होना चाहिए। तो आप एक चीज यहाँ ध्यान से देखो, अभी आपके पास थीटा है कितना, 67 और 75, मतलब 45 से बड़ा है। तो आपको इस तरीके से इसको एक्सप्रेस करना है कि जो इसका थीटा है ना वो जीरो से 45 के बीच में आ जाए। ठीक है, हिंदी मीडियम वालों के लिए यहाँ पर देखते हैं ये ना, यदि sine 67 degree plus cos 75 degree को जीरो और 45 के बीच के कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपात के पदों में व्यक्त कीजिए। आपको क्या करना है, साइन 67 और कॉस 75 को जीरो से 45 तक के बीच का जो कोण होगा उसमें दिखाना है, ठीक है ना। तो अब वो हम कैसे दिखाएं इसको, तो देखो आपको दे क्या रखा है यहाँ पर, आपको दे रखा है यहाँ पर साइन 67 डिग्री और प्लस कॉस 75 डिग्री, यही दे रखा है ना। आप क्या करो, दोनों को ही कन्वर्ट कर दो। तो मैं इसको लिख सकती हूँ साइन 90 माइनस 23 डिग्री, 90 में से 23 माइनस करूंगी तो 67 आएगा। अब कॉस 75 को भी लिख देती हूँ 90 माइनस 15 डिग्री, 90 में से 15 माइनस करूंगी तो 75 आएगा, ठीक है। अब आपको पता है कि जो साइन 90 माइनस थीटा होता है वो आपका कॉस थीटा होता है, है ना, और जो कॉस 90 माइनस थीटा होता है वो आपका साइन थीटा होता है।
ठीक है ना। तो साइन 90 माइनस थीटा को मैं कॉस थीटा लिख देती हूँ और कॉस 90 माइनस थीटा को मैं साइन थीटा लिख देती हूँ, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए जो थीटा की वैल्यू आपकी आई है 45 से कम है और 0 से बड़ी है ना, एक 23 और एक 15 है, आपको यही तो एक्सप्रेस करना था। ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो में ही होना चाहिए और जो उसका एंगल है वो 0 से 45 के बीच में होना चाहिए। तो देखो ये त्रिकोणमिति के अनुपाती तो है कॉस और साइन, और जो इसका कोण है वो कितना है, दोनों ही 45 से छोटे और 0 से बड़े, ठीक है। तो ये था हमारे पास क्वेश्चन नंबर 7। तो exercise 8.3 में टोटल आपके पास क्वेश्चन नंबर 7 तक है, ठीक है, 5 तक नहीं है, दो क्वेश्चन इसमें मिसिंग है, मैं यहाँ 6 और क्वेश्चन 6 और क्वेश्चन 7 डाल देती हूँ, है, ठीक है। मैं अपनी फर्स्ट स्लाइड पे इसको शो कर देती हूँ कि आपको कोई दिक्कत ना हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर मैं लिख देती हूँ कि इसके अंदर आपके पास क्वेश्चन नंबर 6 भी है और 7 भी है, ठीक है। बाकी की अब जो एक्सरसाइज आपके पास 8.4 है वो हम अपनी नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो आप आज 8.3 कंप्लीट कर लीजिए, नेक्स्ट क्लास में हम अपनी 8.4 करेंगे। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.